पीरियड्स के दौरान पिंपल्स क्यों आते हैं और उसे आप कैसे कंट्रोल कर सकते हो, इसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ ही उन पिंपल्स के दाग आपके चेहरे पे ना रह जाएं, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए इसके बारे में भी इस वीडियो में बताऊंगी। सो, वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो don't forget to like and share and हाँ, हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकॉन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको हमारे सारे नोटिफिकेशंस मिलें। पीरियड्स के दौरान हमारे बॉडी में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं। बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो भी थोड़ा सा इंक्रीज कर जाता है एंड that's perfectly normal.
Periods के दौरान हमारे दो हार्मोन्स प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन दोनों का लेवल डाउन हो जाता है और इस वजह से हमारा सीबेसियस ग्लैंड ट्रिगर हो सकता है और हमारी स्किन ज़्यादा ऑयली हो सकती है और ये कारण हो सकता है हमारे पोर्स को क्लॉग करने का, जो कि फाइनली रिजल्ट देता है पिंपल्स में।
और उन हार्मोनल चेंजेस की वजह से कई बारी हम चिड़चिड़े हो जाते हैं, हमको छोटी छोटी बातों से इरिटेशन होती है और उस वजह से अगेन जो स्ट्रेस लेवल बढ़ता है उससे भी कई बारी पिंपल्स निकलते हैं, कील मुहासे निकलते हैं। आ, लेकिन उस दौरान अगर आप ठंडी चीज़ों का सेवन करेंगे, जैसे कि आप चाहे तो एलोवेरा जूस पी सकते हो, लौकी की सब्जी खाइए, जिन जिन चीज़ों की तासीर ठंडी होती है वो चीज़ें खाइए और गर्म चीज़ें अवॉइड करिए, जैसे बहुत ज़्यादा कॉफ़ी या चाय नहीं पीजिए। ऑल्दो पीरियड्स के दिनों में बहुत ज़्यादा हमें लेजीनेस फील होता है, टायर्ड फील होता है, तो उस वजह से भी हमें लगता है हम बार बार जैसे चाय वाय पिए, बट नहीं, आपको अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको सुबह और शाम चाय पीने की आदत है तो थोड़ा थोड़ा चाय पी लीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी स्पेशली उन दिनों में पीना अवॉइड करिए। बॉडी को हाइड्रेटेड रखिए, मेक श्योर कि आप तीन से चार लीटर पानी पी रहे हो। तो ये तो हो गई खाने पीने की बात कि गर्म चीज़ें अवॉइड करनी है और ठंडी चीज़ें आपको खानी है, हाइड्रेटेड रखना है बॉडी को। और अब थोड़ा टॉपिकल एप्लीकेशन की बात कर लेते हैं। तो मैं यही कहूँगी कि किसी आर्टिफिशियल क्रीम की बजाय आप Aloevera gel ट्राई करके देखें। जैसे ही आपको लग रहा है कि किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे पिंपल आ रहा है पीरियड्स के दौरान, डेट्स के दौरान, तो वहाँ पे थोड़ा सा Aloevera gel लगा लीजिए। प्योर Aloevera gel बिल्कुल मार्केट में मिलते हैं, वो आप लगा सकते हो, या फिर अगर आपके घर पे एलोवेरा की पत्तियाँ हैं तो उसको कट करके थोड़ा सा जेल वहाँ पे लगा लीजिए। रात में लगा के सोइए, सुबह आप देखोगे कि पिंपल का साइज़ आधा हो जाएगा। अगर छोटा सा पिंपल है तो गायब भी हो सकता है ओवरनाइट। और इसे मैंने कई बारी ट्राई किया है। So sometimes even I get pimples during my periods. कई बारी पिंपल जो होते हैं हल्की ईचिंग वगैरह भी करते हैं, वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा बादाम का पाउडर और थोड़ा सा हल्दी का पाउडर मिक्स करो और जहाँ पे भी आपके पिंपल है वहाँ पे एक घंटे के लिए या आधे घंटे के लिए लगा के उसको छोड़ दो और फिर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पानी से उसको वॉश कर लो। और एक चीज़ जो आपको बिल्कुल नहीं करनी है, इचिंग नहीं करनी है और पिंपल को ब्रेक नहीं करना है, क्योंकि इससे पिंपल को हील होने में टाइम लग सकता है और साथ ही वहाँ पे दाग भी पड़ सकते हैं। And last but not the least, दिन में दो तीन बार नॉर्मल ठंडे पानी से, नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर का पानी होता है उससे अपने चेहरे को वॉश करें, ताकि जो भी स्किन पे एक्स्ट्रा डर्ट वगैरह अगर हो या फिर ऑयली स्किन है आपकी खासकर, तो एक्स्ट्रा ऑयल जो है स्किन से वो निकल जाए। और नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाटर से वॉश करने की बात कर रही हूँ, I am not talking about any any face wash, क्योंकि अगेन आप बार बार अगर फेस वॉश यूज़ करते हो तो ये आपकी स्किन को ड्राई कर सकता है। तो इसीलिए नॉर्मल रूम टेम्परेचर पानी से बस स्किन को वॉश कर लो और साफ कॉटन के टॉवल से ड्राई करके रखिए। किसी और टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो don't forget to comment below. और आपको पता ही लास्ट में मैं क्या बोलने वाली हूँ, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। बाय।